हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका के बीच जो पांचवा और आखिरी टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और हेड टू हेड कंपेरिजन करके जानेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो दोस्तों क्रेडिट मेंटेन करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, कंफ्यूजन हो रहा आपको प्लेयर को सेलेक्ट करने में, खास करके श्रीलंका को लेकर, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस बहुत ही खराब चल रहा है। तो यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे ही और जानेंगे कौन से प्लेयर को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों एनालिसिस के ऊपर। पांचवा टी ट्वेंटी मुकाबला है दोस्तों और ये मुकाबला दोपहर में ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर खेला जाएगा। और दोस्तों ये मुकाबला की बात करें तो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा, उसी ग्राउंड पर खेला जाएगा जहां पर पिछला मुकाबला खेला गया था। और यहां पर दोस्तों मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में भी कि बहुत ही ज़्यादा लो स्कोरिंग मैच आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और ग्राउंड की बात करें बहुत ही ज़्यादा बड़ा ग्राउंड है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो यहाँ पर जो तेरह इंटरनेशनल मुकाबले खेले गए हैं टी ट्वेंटी के, उसमें से जो टीम पहले बैटिंग की है पांच ही बार जीतने पाई है और जो टीम चेस की है दोस्तों यहाँ पर आठ मुकाबला जीती है। तो जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी पहले बॉलिंग करने का निर्णय लेगी, क्योंकि यहाँ पर बाद में चेस करने वाली टीम का रिकॉर्ड अच्छा है। और लास्ट मुकाबला दोस्तों ऑस्ट्रेलिया छह विकेट से यहाँ पर जीत कर भी आ रही है। पेस वर्सेस स्पिन की बात की जाए राष्ट्र के यहाँ पर चार मुकाबले की, तो फास्ट बॉलर को मिला है दोस्तों तैंतीस विकेट और स्पिन बॉलर की बात की जाए तो तेरह विकेट मिला है। तो यहाँ पर आपको फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है, बहुत सारे बेहतरीन फास्ट बॉलर भी आपको देखने को मिलेंगे। और ऑस्ट्रेलिया दोस्तों ये सीरीज जीत चुकी है तीन के में, मतलब नए नए प्लेयर्स को मौका दिया जा रहा है खास करके बॉलिंग सेक्शन को लेकर। और स्पिन बॉलर दोस्तों यहाँ पर तेरह विकेट लिए हैं। हाईएस्ट स्कोर की बात किया तो दोस्तों यहाँ पर इंडिया का वन एटी फोर का हाईएस्ट स्कोर है। लोएस्ट स्कोर की बात किया तो इंडिया का ही चौहत्तर रन का है। एवरेज स्कोर आपको यहाँ से एक सौ चालीस और एक सौ पचास के आसपास आपको यहाँ पर स्कोर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच देखने को नहीं मिलेंगे। और वहीं बात करें स्कोरिंग पैटर्न को लेकर तो ग्यारह जो तेरह मुकाबले हुए हैं उसमें से दोस्तों नौ बार यहाँ पर डेढ़ सौ के नीचे स्कोर बन चुका है और 150 और 70 के बीच में दो बार और 170 और 200 के बीच में यहाँ पर दो बार स्कोर बना है। तो देख सकते हैं कि कितना लो स्कोरिंग मैच यहाँ पर आपको देखने को मिला है। और लास्ट मुकाबला भी दोस्तों लो स्कोरिंग मैच था। और ये बात करें रिसेंट के, तो रिसेंट के जो यहाँ पर पाँच चार मुकाबले हुए हैं उसमें से तीन मुकाबला दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जीता और एक मुकाबला श्रीलंका इस ग्राउंड पर जो कि दो हज़ार सत्रह मतलब बहुत ही पहले जीता था। अब उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीम्स की यहाँ पर रिसेंट के मैचेस की विन रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो आपको पता है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया भी रिसेंट का अपना चारों मुकाबला जीत कर आ रही है और श्रीलंका की बात करें दोस्तों अभी तक एक भी मुकाबला जीती नहीं और बहुत ही खराब परफॉर्मेंस कर रही है। और ऑस्ट्रेलिया अपने मतलब टीम में बदलाव करते जा रही है क्योंकि वो नए नए प्लेयर्स का चांस दे रही है। और श्रीलंका का दोस्तों अभी तक खाता भी नहीं खुला है इस सीरीज में। अब वहीं बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की हेड टू हेड कंपेरिजन के ऊपर। तो पूरे इतिहास में इक्कीस बार दोनों टीमों आपस में भिड़ी है टी ट्वेंटी में, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो तेरह बार बाजी मारा है और श्रीलंका की बात करें तो आठ बार। तो हेड टू हेड में देखा जाए श्रीलंका का उतना खराब परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन लास्ट के जो यहाँ पर पांच मुकाबले खेली है दोनों टीम आमने सामने, उसमें से दोस्तों पांचों का पांचों मुकाबला ऑस्ट्रेलिया जीती है। इस सीरीज में तो चार मुकाबला जीत ही चुकी है और पिछला बार दोस्तों वर्ल्ड कप में एक बार भिड़ी थी, उसमें भी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया सात विकेट से हरा दिया था श्रीलंका को। तो हेड टू हेड में भी दोस्तों देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया का बहुत ही तगड़ा मतलब भारी है पगड़ा। और रिसेंट में तो दोस्तों आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रही है।
अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की हेड टू हेड कंपेरिजन के ऊपर। तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खासकर ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा, अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगती है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मेरे लिए इतना ही काफी है। टेलीग्राम पर आपको जुड़ना बहुत जरूरी है क्योंकि वहीं पर आपको बिल्कुल फ्री में टॉस के बाद दोस्तों टीम्स मिलती रहेगी। तो लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लिए। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें तो एरन फिंच तेरह मुकाबले में 322 रन 24 रन बनाए हैं और श्रीलंका के खिलाफ 24 के एवरेज के साथ बहुत ही खराब रिकॉर्ड रहता है और इस सीजन भी दोस्तों कुछ खास उन्होंने किया नहीं है। मैक्सवेल की बात की तो दोस्तों यहाँ पर ग्यारह मुकाबले में तीन सौ पंचानवे रन बना है पैंसठ के एवरेज के साथ और लास्ट मुकाबला भी दोस्तों चालीस रन not out रहे हैं। तो ग्लेन मैक्सवेल का रिकॉर्ड दोस्तों बहुत ही शानदार रहता है श्रीलंका के खिलाफ, तो आप लोग के लिए ट्रंप प्लेयर रहेंगे। जे इंग्लिश की बात करें चार मुकाबले में एक सौ बत्तीस रन चौवालीस के एवरेज, इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है। मैकडर्मोट की बात करें कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किए हैं दोस्तों, सत्रह के एवरेज के साथ पांच मुकाबले में खेले हैं, पचासी रन बनाए हैं। मार्कस स्टोनिस का दोस्तों बात की जाए तो बैटिंग ऑर्डर नीचे है, पांच मुकाबले में पचासी रन और बयालीस का एवरेज। तो ये दोस्तों हर मुकाबले में मतलब ज़्यादातर मुकाबले में नॉट आउट रहे हैं, इसलिए इनका बयालीस का एवरेज है। और अगार की बात करें जो कि रिसेंट दो मुकाबले में ओपनिंग कर रहे हैं और इनका खेलने का कम चांसेस है दोस्तों इस मुकाबले में, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि इनकी जगह पर क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। अब वहीं बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो एडम जैम्पा ग्यारह मैच में इक्कीस विकेट, पैट कमिंस नौ मैच में बारह विकेट, मिचेल स्टार्क नौ मैच में ग्यारह विकेट और जॉर्ज हेजलवुड की बात करें चार मुकाबले में आठ विकेट। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि पैट कमिंस, मिचेल स्टार्क और हेजलवुड तीनों फास्ट बॉलर को दोस्तों रेस्ट दिया गया था पिछले मैच में और इस मुकाबले में भी रेस्ट दिया जाएगा। तो केन रिचर्डसन की बात करें छह मुकाबले में आठ विकेट, जे रिचर्डसन तीन मुकाबले में चार विकेट, मैक्सवेल ग्यारह में चार और अगार की बात करें पांच में पांच। तो अगार भी दोस्तों इस मुकाबले में खेलने का कम ही चांस है, इनकी जगह दोस्तों हो सके ट्रेविस हेड को खिलाया जाए और एक चेंजेस वो भी होगा वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया के सारे बॉलर्स का परफॉर्मेंस अच्छा है, तो आपको इन्हीं का बॉलर्स पर ज़्यादा फोकस करना है और खास करके एडम जैम्पा को लेकर जो कि इक्कीस विकेट ले चुके हैं मात्र ग्यारह मैचेस में और इस मुकाबले में आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो श्रीलंका की तरफ से बात करें तो पी निशंका का पांच मुकाबले में दोस्तों पैंतीस के एवरेज के साथ एक सौ अठहत्तर रन बनाए हैं। तो यह केवल एकमात्र ऐसे बैट्समैन हैं जो कि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं और अभी शानदार परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं। चंडीमल की बात करें बारह मुकाबले में सत्रह के एवरेज के साथ एक सौ अट्ठासी रन, बहुत ही खराब मुकाबला मतलब रहता है इनका रिकॉर्ड्स। गुंथालिका की बात करें नौ का एवरेज बहुत ही खराब परफॉर्मेंस कर रहे हैं। सी श्रीलंका की बात करें पंद्रह का, डी सनका की बात करें तो केवल पंद्रह का, तो बहुत ही खराब परफॉर्मेंस रहता है। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो थिक्सना की बात करें पाँच में पाँच विकेट, चमेरा की बात करें पाँच में पाँच विकेट अभी तक लिए हैं, डिक्सना का आठ में चार विकेट, लाहरू कुमारा तीन में तीन विकेट और करुणा राठियन की बात करें पांच मुकाबले में दो विकेट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि बैटिंग से लेकर देखा जाए तो बॉलिंग से सारा मतलब परफॉर्मेंस एवरेज ही रहा है, कुछ खास यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा श्रीलंका के प्लेयर्स का अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पर आपको ऑस्ट्रेलिया का ज़्यादा प्लेयर्स पर फोकस करना है क्योंकि इस सीरीज में भी ऑस्ट्रेलिया का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है।
अब वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो एरन फिंच और मैकडरमोट आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। फिर तीसरे नंबर पर जे इंग्लिश, ग्लेन मैक्सवेल और मार्कस स्टोनिस की जगह पर यहाँ पर आपको एम हैंडिस देखने मतलब खेलते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि सभी प्लेयर्स को मौका दिया गया है और एम हैंडिस और जो बेंच पर बैठे हुए हैं इनको भी मौका दिया जा सकता है। तो मार्कस स्टोनिस की जगह ये आपको खेलते हुए दिखेंगे। फिर एम वे डी सेम्स और अगार की जगह हो सके दोस्तों ट्रेविस हेड आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। तो यहाँ पर दो चेंजेस पॉसिबल है जो मैं आपको बता रहा हूँ। पिछले वीडियो में भी मैंने जो जो चेंजेस बताया था बिल्कुल वही हुआ था, तो इस बार भी मैं बता रहा हूँ कि ट्रेविस हेड और एम हैंडिस खेलते हुए दिख सकते हैं। एडम जैम्पा, के रिचर्डसन और यहाँ पर जे रिचर्डसन आपको खेलते हुए दिखेंगे। ये रहेगी दोस्तों प्लेइंग इलेवन। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया के जो सारे प्लेयर्स हैं उनके रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो ये जो चार टी ट्वेंटी मुकाबला खेले हैं रिसेंट का भी परफॉर्मेंस है और हेड टू हेड का भी रिकॉर्ड है। तो जैसा कि मैंने ऊपर बताया था कि एरन फिंच का बहुत ही खराब रिकॉर्ड रहा है, चौबीस का ये एवरेज, और रिसेंट में भी देख सकते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ कुछ खास उन्होंने किया नहीं है। हाईएस्ट स्कोर पैंतीस का ही है। मैकडरमोट की बात करें केवल एक मुकाबले में फिफ्टी प्लस, बाकी तीन मुकाबले में फ्लॉप। अगार की बात करें लास्ट मुकाबले में छत्तीस रन जरूर बनाए थे, लेकिन इस मुकाबले में खेलने का कम चांस है। मैक्सवेल दोस्तों शानदार फॉर्म में है, इनका रिकॉर्ड भी दोस्तों श्रीलंका के खिलाफ शानदार रहता है। जे इंग्लिश का भी रिकॉर्ड शानदार रहता है और दोनों के दोनों बेहतरीन फॉर्म में है। और स्टोनिस की बात करें ये अच्छे फॉर्म में है, बहुत ही कम मौका मिला है, जब भी मौका मिला शानदार परफॉर्मेंस किए हैं और इस मुकाबले में खेलने का कम चांसेस है। एमवेट की बात करें नीचे बैटिंग करने आते हैं, दो बार बैटिंग करने का मौका मिला, चार रन और तेरह रन not out बनाए हैं। और वहीं बात करें बॉलिंग सेक्शन को लेकर तो केन रिचर्डसन दोस्तों यहाँ पर तीन मुकाबले में छह विकेट, एडम जैम्पा की बात करें जो कि पांच विकेट ले चुके हैं, और जे रिचर्डसन जो कि पिछला मैच में खिलाया गया था दो विकेट लिए हैं। अगार की बात करें दो में दो विकेट। मैक्सवेल की बात करें तो इनका बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, बॉलिंग से खास ये कुछ करते नहीं है। डी सैम्स की बात करें जीरो विकेट और मार्कस स्टोनिस एक विकेट। और ये कुछ मेन मेन बॉलर है जो कि अभी रेस्ट दिया गया है और ये खेल नहीं रहे हैं। हेजलवुड दोस्तों आठ विकेट लिए हैं, पैट कमिंस दो विकेट, मिचेल स्टार्क को विकेट नहीं मिली है। तो यहाँ से दोस्तों आपको बॉलर्स पर ज़्यादा फोकस करना है, खास करके यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया टीम की, क्योंकि यहाँ पर आपको हाई स्कोरिंग मैच देखने को नहीं मिलेगा, तो जाहिर सी बात है हाई स्कोरिंग मैच नहीं होगा तो बॉलर्स को विकेट जरूर मिलेगी, तो उस हिसाब से आपको टीम बनानी है। श्रीलंका की तरफ से बात करें तो इधर से कंफर्म कोई प्लेइंग इलेवन है नहीं, तो फिलहाल जहां तक मुझे लग रहा है कमी चेंजेस करती है। पिछले मुकाबला में यहाँ पर एल कुमारा को खेला गया था और यहाँ पर डब्ल्यू हसरंगा को आपको पता है कोविड पॉजिटिव हो चुके हैं तो वो खेलेंगे ही नहीं, तो यहाँ पर यह रहेगी दोस्तों प्लेइंग इलेवन। इधर आप लोग देख सकते हैं, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट आप लोग को इधर नहीं करूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इनके सारे प्लेयर्स की हेड टू हेड परफॉर्मेंस के ऊपर और रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो केवल एक मात्र जैसे प्लेयर आपको मैंने बताया था पी निशंका, जो कि शानदार फॉर्म और रिकॉर्ड रखते हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और बहुत ही शानदार फॉर्म में है। दो मुकाबले में दोस्तों थर्टी प्लस स्कोर कर चुके हैं और एक मुकाबले में फिफ्टी प्लस, केवल एक मुकाबले में दोस्तों सोलह रन बनाए थे, बाकी सारे मुकाबले में शानदार फॉर्म में है। गुंथालिका की बात करें एवरेज परफॉर्मेंस है, के मेंडिस की बात करें सत्ताईस रन पिछले मुकाबले में। सी एस लंका की बात करें कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है और डी सना का अच्छे फॉर्म में है और चंडीमल थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में है, तो ये दोनों प्लेयर को आप ले सकते हैं। और खास करके पी निशंका का तो आपको ड्रॉप बिल्कुल भी नहीं करना और यहाँ से गुंथालिका ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट और रहेंगे। और सी एस लंगा और निशंका को आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं और डी सनाका को भी ले सकते हैं स्मॉल लीग में, लेकिन थोड़े से रिस्की रहेंगे क्योंकि कभी कभी इनको मतलब बैटिंग में जल्दी आउट हो जाते हैं और कभी कभी बॉलिंग भी नहीं करते हैं। और वहीं बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन को लेकर, तो डी चमेरा की बात करें तो यहाँ पर चार मुकाबले में पाँच विकेट, करुणारत्ने की बात करें केवल दो ही विकेट लेने पाए हैं।
वेंडरसी की बात करें एक विकेट और थिक्साना की बात करें चार विकेट एंड थुसारा की बात करें एक विकेट और डी सनाका को विकेट नहीं मिला। तो बॉलिंग से भी ये टीम जूझ रही है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया और बैटिंग से भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। तो आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से ज़्यादा प्लेयर्स को लेकर चलने हैं। की प्लेयर्स की बात करें तो J Inglis, McDermott, Glenn Maxwell, K Richardson और जे रिचर्डसन, दोनों आप लोग के लिए रिचर्डसन बेस्ट रहेंगे। और श्रीलंका की तरफ से बात करें पीनी संका, चंडीमल, डी सनाका, एम थिक्साना और डी चमेरा, ये दोस्तों रहेगी की प्लेयर। ये होगी हमारी दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं यही बोलना चाहूंगा कि सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम देखेंगे, उसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम देखेंगे। तो अगर आप लोगों को भाई लोग हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर कर लीजिएगा सब्सक्राइब। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर आपका जुड़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में और वहीं पर आपको बिल्कुल फ्री में हर मैच के में दोस्तों हर मैच के बाद मतलब टॉस के बाद वहाँ पर आपको टेलीग्राम पर स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम मिलती रहेगी। और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लग रही हो तो। विकेट कीपर में बात करें तो चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जे इंग्लिश और चंडीमल और के मेंडिस और एम वेड। एम वेड और के मेंडिस और चंडीमल तीनों दोस्तों खराब फॉर्म में है। और एम वेड की बात करें बैटिंग करने का बहुत ही कम मौका मिलता है। जे इंग्लिश का रिकॉर्ड अच्छा है दोस्तों अगेंस्ट श्रीलंका और इस सीजन में भी अच्छा फॉर्म है, तो फिलहाल हम लोग इन्हीं के साथ जाएंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेविस हेड आपको खेल सकते हैं दोस्तों अगार की जगह, और ये खेलेंगे तो दोस्तों मैक्स यहाँ से एरन फिंच ओपनिंग करते हुए दिखेंगे ट्रेविस हेड की जगह पर, और एरन फिंच जो कि अभी फास्ट डाउन बैटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दोस्तों ले रहा हूँ पिनिसंका को, जो कि बहुत ही शानदार फॉर्म में है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। एरन फिंच को मैं ले रहा हूँ और दोस्तों यहाँ पर मैं मैकडर्मोट को ड्रॉप करके यहाँ पर मैं सी एस लंगा के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात किया तो दोस्तों यहाँ पर सत्रह और, और मतलब उन्नीस का ही एवरेज रहता है। तो इन यहाँ पर आप चाहें तो इनको ले सकते हैं, लेकिन मैं सी एस लंगा नहीं तो दोस्तों गुंथालिका दोनों में से किसी एक को लूंगा। टॉस के ऊपर डिपेंड करता है, अगर श्रीलंका टीम टॉस जीतेगी तो यहाँ पर मैं गुंथालिका को ले लूंगा, नहीं तो दोस्तों मेरे हिसाब से सी एस लंगा आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो अगर यहाँ से दोस्तों खिलाया जाता है दोस्तों, मतलब कि यहाँ से एम हैंडिस को अगर खिलाया जाता है दोस्तों अगार की जगह पर, तो यहाँ पर मैं एम हैंडिस के साथ जा सकता हूँ, लेकिन फिलहाल तो मैं अगार के साथ ही जा रहा हूँ क्योंकि कंफर्म न्यूज़ नहीं है। तो यहाँ पर मैं दो ऑलराउंडर के लिए हूँ दोस्तों, यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल और अगार को। बॉलिंग सेक्शन से बात किया तो दोस्तों यहाँ पर मैं जे रिचर्डसन को ले रहा हूँ, एडम जैम्पा को, और यहाँ पर मैं नीचे ऊपर से लिया हूँ के रिचर्डसन को। तो यहाँ पर मैं तीन फिलहाल बॉलर ले लिया हूँ ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, और यहाँ पर मैं दो बॉलर लूंगा श्रीलंका की तरफ से, तो एम थिक्सेना को लूंगा मैं, और यहाँ पर मैं एल कुमारा को लूंगा, जो कि दोस्तों रिसेंट रिकॉर्ड अच्छा है, और यहाँ पर दोस्तों लास्ट मुकाबले में ये भी अच्छा खासा बॉलिंग किए थे। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी पांच बॉलर और यहाँ पर दो बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बैट्समैन और एक विकेट कीपर। तो यहाँ पर मेरे सात और चार की कॉम्बिनेशन है, सात प्लेयर मैंने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लिया और यहाँ पर चार प्लेयर श्रीलंका, क्योंकि आपको पता है ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है अगेंस्ट श्रीलंका। कैप्टन दोस्तों रहेंगे मेरे ग्लेन मैक्सवेल, और वाइस कैप्टन की बात करें तो वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पर मैं एडम जैम्पा को बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर ये आप लोग के लिए ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकते हैं। मात्र ग्यारह मुकाबले में दोस्तों इक्कीस विकेट ले चुके हैं और अभी तक दोस्तों पाँच या छह विकेट लिए मैं अभी भूल रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग के लिए ट्रम्प प्लेयर रहेंगे, तो आप चाहें तो ग्रैंड लीग की टीम में एडम जैम्पा को कैप्टन नहीं बना सकते हैं। फिलहाल दोस्तों ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन। बात कर लेते हैं टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर बात करेंगे।
तो दोस्तों ये रहने वाली है मेरी स्मॉल लीग टीम की प्रीव्यू। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम चैनल का, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लिया। बहुत सारे लोग वहां पर ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप लोग बहुत ज़्यादा कुछ मिस कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया वेस्ट इंडीज़ की जो सीरीज चल रही है उसकी भी वहां पर आपको बिल्कुल फ्री में फाइनल टीम मिलेगी और पाकिस्तान सुपर लीग की टीम तो मिल ही रही है और साथ में ये सीरीज की भी यहाँ पर आपको टीम मिलेगी। यहाँ पर मैं बनाया हूँ दोस्तों कैप्टन ग्लेन मैक्सवेल को, वाइस कैप्टन एडम जैम्पा को, ऑलराउंडर मिलाकर मैं पांच बॉलर लिया हूँ दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से और केवल दो बॉलर मैंने लिया है श्रीलंका की तरफ से और दो बैट्समैन यहाँ पर श्रीलंका की तरफ से मैंने लिया है। और बाकी ये पूरी तरह से ऑस्ट्रेलिया को फेवर करते हुए टीम रहने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ग्रैंड लीग की टीम। तो ग्रैंड लीग में मैंने ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं किया है। यहाँ पर मैं दोस्तों ले लिया हूँ मैकडरमोट को अगार की जगह पर और दोस्तों गुंथालिका को मैंने ले लिया हूँ तो असलंगा असलंगा की जगह पर। और वहीं बात करें दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल को तो मैंने लिया हुआ है, केन रिचर्डसन मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे और यहाँ पर मैं कैप्टन बना रहा हूँ एडम जैम्पा को, डी चमेरा और एम थिक्साना को लिया और जे रिचर्डसन को मैंने लिया था। ये दोस्तों रहेगी मेरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किए जल्द से जल्द ज्वाइन कर लिए और अगर आपको हमारी एनालिसिस दोस्तों अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर करके जाइएगा सब्सक्राइब। और आप लोग अगर सब्सक्राइब कर चुके हैं तो दोस्तों आपसे मैं गुजारिश करता हूँ कि नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर दोस्तों मैच से मतलब सबसे पहले अपडेट्स आते रहती है, तो वहाँ पर आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और गिवे तो रहता ही है, तो कोई कोई मैच में जैसे बड़े जो सीरीज होती है इंडिया की उसमें मैं गिवे भी रखता हूँ, तो वहाँ पर आपको फर्स्ट कमेंट करने पर प्राइज मिलता है। तो जिससे आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिएगा तो आपको सबसे पहले कमेंट जाएगा, मतलब सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा, फिर आप सबसे पहले कमेंट करने पाएंगे, फिर आपको प्राइज मिलेगा। तो धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही।